Hello what's up guys, my name is Binod Bahadur Thapa and welcome to JavaScript in 100 days. जी हाँ गाइस, तो आज है हमारा ट्वेंटी फिफ्थ डे एंड आज का वीडियो बहुत ही ज़्यादा स्पेशल होने वाला है क्योंकि आज हम फाइनली रिकर्सन के ऊपर जो प्रॉब्लम है उसको सॉल्व करने वाले हैं। तो अब आपके मन में आ रहा होगा ये रिकर्सन क्या चीज़ होता है भाई, तो देख लीजिए। Now we need to write a function to calculate the factorial of a number. ठीक है, हमें एक नंबर का फैक्टोरियल निकालना है जो कि हम ऑलरेडी एक बार कर चुके हैं एंड तब मैंने आपसे कहा था कि आगे जाके हम उसको रिकर्सन के थ्रू करेंगे। तो फाइनली वो दिन आ चुका है यूजिंग रिकर्सन। चलो ठीक है, तो सबसे पहले मैं आपको ये बता देता हूँ what is recursion and उससे भी पहले मैं ये बता देता हूँ कि अभी तक अगर आपने मेरा वर्ल्ड बेस्ट JavaScript कोर्स को चेकआउट नहीं किया, प्लीज़ गाइस उसको देख लीजिएगा, आपको मज़ा आ जाएगा, बहुत मेहनत की, आपको बहुत कुछ सीखने मिलने वाला है। तो आप देख सकते हो गाइस रिकर्सन का क्या मतलब होता है। Recursion is a programming technique where a function call itself in order to solve a problem. जहां पे फंक्शन अपने आप को कॉल करता था कि वो प्रॉब्लम को सॉल्व कर सके। This is your recursion in essence. और सिंपल तरीके से it's a function that calls itself, ऐसा फंक्शन जो अपने आप को कॉल करता है विथ स्मॉलर और a simple input until it reaches the base case. तो अभी हम इसको प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे तो आपको बहुत अच्छे से पता चलेगा। बट दो चीज़ है जो आपको पता होना बहुत ही ज़्यादा जरूरी है when dealing with recursion, and that is the base case and then your recursive case. तो बेस केस, बेस मतलब क्या होता है, एकदम निचला हिस्सा, राइट। तो रिकर्सन में क्या होता है, एक फंक्शन अपने आप को कॉल कर रहा है, तो हमें कुछ ना कुछ एक ऐसा कंडीशन देना जरूरी है जहां हम ये बता सके कि हाँ भाई अगर आप इस पर्टिकुलर पोजीशन तक पहुंच जाते हो, ठीक है, तब आपको स्टॉप करना है अपना ये, आई मीन तब बस आप रुक जाइए, क्योंकि अगर एक फंक्शन अपने आप को कॉल करता ही जाएगा तो इन्फिनिट लूप हो गया। फिर कोई तो एक ऐसा कंडीशन चाहिए ना जिस जो लाइक फुलफिल होते ही वो स्टॉप हो जाए। तो that last condition, तो वो आपका कहलाता है guys base case. The base case is the condition in a recursive function that stops the recursion. Simple एक ऐसा कंडीशन है जिस पे पॉजिटिव रिकर्सन स्टॉप हो जाता है। It's the point at which the function stops calling itself and returns a value without further recursion. Simple. अब विदाउट बेस केस तो इन्फिनिट लूप पे चला जाएगा, वो तो मैं आपको बता ही चुका हूँ। Then we have this recursive case. तो आप देखो ना, एक फंक्शन अपने आप को बार बार कॉल करता जा रहा है, तो ऐसा कंडीशन जिसके चलते वो फंक्शन अपने आप को बार बार कॉल कर रहा है, that is your recursive case. And at the end में जो सबसे लास्ट वाला कंडीशन होगा जिसमें पहुंचते ही वो स्टॉप हो जाता है, that is your base case. And recursive case तो चलो कोई बात नहीं, लेकिन बेस केस होना is a must, that's it. अब हम बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देख लीजिए यहाँ पे we need to find the factorial of a five. हमें फाइव का फैक्टोरियल चाहिए। So what is this factorial actually means? तो अगर बात होती है फाइव की तो it will be like five into four into three into two into one. तो एक चीज तो आपने पैटर्न नोटिस कर ली होगी यहाँ पे, that is let's assume five is your n.
या नंबर, ठीक है। Let's assume five is your number, then आप देखोगे पहले तो नंबर है उसको हम इंटू कर रहे हैं, दूसरे में क्या है number minus one into number minus two into, समझ रहे हो? तो यही ऑब्वियसली यही हो रहा है ना। And then number minus three into number minus four into number minus five, so it's four three two one, sorry ये वाला जो लास्ट का पार्ट नहीं आएगा। तो ये एक पैटर्न बन रहा है जहाँ पे हम एक एक माइनस कर रहे हैं, ठीक है। तो हमें इतने सारे चीज़ें को जो बार बार खुद से हम माइनस कर रहे हैं वो तो हमें आइडिया नहीं है। एंड ये लास्ट वाला कौन सा कंडीशन है, num minus four, that is nothing but your one. तो हमारा जो बेस केस है वो वन है कि मतलब जैसे ही वन में पहुंच जाएगा भाई रुक जा, क्योंकि अगर मैंने यहाँ पे इस तरीके से ये नम माइनस फोर कर दिया ये तो चलो वन आता, लेकिन अगर मैं इंटू नम माइनस फाइव कर दूंगा तो एक बात बताओ नम माइनस फाइव क्या होता है, num is already five right. अगर वहां पे नम माइनस मैंने फाइव कर दी ये तो जीरो हो गया। एंड द मोमेंट जीरो हो जाता है, एंड अगर आप कोई भी दुनिया का एकदम खतरा नंबर बिलियन डॉलर को ही जीरो से मल्टीप्लाई कर दो तो वो आपका जीरो होने वाला है, गया पैसा फिर, समझ रहे हो। तो हमें कभी भी जीरो वाले को इंटू करना ही नहीं है, तो हम यहाँ पे रुक जाएंगे। आई होप गाइस आपको आइडिया आ गया होगा। इसको मैं एज इट इज रख देता हूँ। तो देख लीजिए we need to find the factorial right. तो मैं यहाँ पे चलता हूँ, कैसे करना आप देख लीजिए। So it's a const, we have a factorial, perfect. यहाँ पे हम चलते हैं एंड इट्स अ नंबर ले लेते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले तो आपको एक कंडीशन देना है एंड दैट इज कि इफ हमारा ये जो नंबर है if it is triple equal to one then it should return one, तो वन कर दो रिटर्न, ठीक है, सिंपल। एल्स अब आपको पता चला ना ये जो मैंने अभी लिखा है this is your base case. The moment one पे आता भाई रुक जा, अपने आप को कॉल मत करना। लेकिन वन के अलावा भाई अगर कुछ भी रहा then we need to return. हमारा क्या फॉर्मूला था, number into number minus one, so number into number minus one. अब एक चीज यहाँ पे प्रॉब्लम है, ये जो नंबर माइनस वन है, ठीक है, देखना ध्यान से क्या होता है। अगर ये मैं करता हूँ एंड देन रन करूंगा तो मुझे सिर्फ ट्वेंटी फोर आएगा। तो गाइस अब आप सोच रहे होंगे कि यार ये ट्वेंटी फोर कैसे आ गया, तो मैं आपको सिंपल बता देता हूँ हुआ क्या कि देखो हमारा बेस केस का तो यहाँ पे कोई नीड भी नहीं था फिलहाल अभी, क्योंकि हमने रिकर्सन यूज ही नहीं किया यहाँ पे। मैंने खाली num multiplied by num minus one, तो हमें क्या लगा होगा गाइस, हमारा आउटपुट कुछ ऐसा आना चाहिए था, that is five into five minus one.
ठीक है, फाइव माइनस वन। तो आपको लगा होगा ये it should be five into five minus one is four, and then ये जाके आना चाहिए फोर फाइव जा ट्वेंटी। बट इन रियलिटी ये नहीं होता है गाइस। अगर आपने बोडमास थ्योरी या सिंपल प्रायोरिटी की भी अगर हम बात करते हैं तो रियलिटी में होता क्या है ना कि five into five and then minus one है, तो ये जो मल्टीप्लाइड है एंड then ये माइनस, ये दोनों मध्य ये जो मल्टीप्लिकेशन है उसकी प्रायोरिटी ज़्यादा होती है। तो हुआ ये कि इन्होंने क्या कर दिया कि फाइव माइनस वन ना करके इन्होंने कर दिया पहले multiplication. So it's a five five जो twenty five and then minus one, समझ रहे हो। तो इस तरीके से गाइस ये आपका आ गया ट्वेंटी फोर। तो ये भी बहुत ही ज़्यादा औसम था आपके लिए समझना कि अरे ये ट्वेंटी फोर कैसे आया। तो गाइस अगर आप में से जिसने भी फिगर आउट कर लिया कि ट्वेंटी फोर क्यों आया तो let me know in the comment section and video को लाइक जरूर कर दीजिएगा, ठीक है। तो इससे तो आपको क्लियर हो गया कि नहीं ये फंडा तो काम नहीं कर रहा है। तो हम क्या करेंगे कि मुझे हर बार एक कम करना है इसको। पहली बार तो चलो चार हो गया, लेकिन सेकंड टाइम तो मुझे थ्री चाहिए एंड then again मुझे टू चाहिए। तो मैं क्या करूंगा, ये जो पार्ट है इसको मैं वापस इसी फंक्शन में कॉल कर दूंगा, क्योंकि वन बाय वन मैं इसको कम करते जा रहा हूं ना। तो अगर इसको मैं फैक्टोरियल में यही सेम फंक्शन, देखो रिकर्सन क्या है, सेम फंक्शन जब अपने आप को कॉल करता जाएगा तो खत्म। Num into factorial num minus, देखो पहले मैंने फैक्टोरियल ऑफ फाइव था, but now this time num minus one will be your four, समझ रहे हो। फिर वापस जब ये चलेगा तो वापस इस जगह पे आएगा, तब देखो मैं आपको बताता हूँ क्या हो रहा है यहाँ पे, ध्यान से देखना। तो first case if it's a five है ना, कैसे हो रहा है देखो, हाँ तो नंबर इज फाइव और फाइव इंटू, आप देख सकते हो यहाँ पे all right five into factorial of n num minus one, ठीक है। सबसे पहला कंडीशन तो यही है फर्स्ट लूप में, राइट। तो अभी जो factorial of num minus one है ये तो खुद एक फंक्शन है, आई मीन फंक्शन कॉल कर रहा है, तो वापस वो इसको कॉल कर देगा। तो जब उसने इसको कॉल किया, ठीक है, तो ये तो आपका चार हो गया। तो now it's a factorial of five के बदले we need to go with factorial of four. तो जब बात आती है फैक्टोरियल ऑफ फोर की, तो अगेन वो यही चेक करेगा क्या ये वन है, वन तो ऑब्वियसली नहीं है, ये तो नंबर है। तो इट्स अ फोर इंटू, अब अगेन है factorial of num minus one, इस तरीके से। बट दिस टाइम हमारा जो नम था वो तो फोर था, तो four minus one will be your three. So again इसने क्या किया, अब ये फैक्टोरियल ऑफ थ्री को कॉल कर रहा है। तो जब इसने फैक्टोरियल ऑफ थ्री को कॉल कर दिया तो इट्स अ थ्री इंटू तो factorial of num minus one फिर से। अभी जो नम था वो तो थ्री था, so it's a three minus one will be your two. अब फैक्टोरियल ऑफ टू फिर चेक होगा क्या वो नम वन है, ये तो ऑब्वियसली वन तो नहीं है, तो वापस इसको कॉल कर देगा। तो ये जो पार्ट है ये वापस आपका टू इंटू यहाँ पे आएगा ये आपका factorial of num minus one, ठीक है। अब दिस टाइम ऑब्वियसली ये जो नम माइनस वन है, अब ये टू क्या हो गया, ये तो टू हो गया, तो two minus one will be your one. तो दिस टाइम फाइनली हमारा जो नंबर है वो तो वन हो गया। द मोमेंट वो वन हुआ, वो इस वाला जो बेस केस है, ओ माय गॉड बेस केस आ गया। अब भाई अब रुक जाओ, अब अपने अपने कॉल मत करना, एल्स जीरो आ जाएगा, फिर सब जीरो होने वाला है। तब जाके ये वन को क्या कर देगा, रिटर्न कर देगा। तो ध्यान से देखना गाइस, ये जो पार्ट है अब ये यहाँ गया और ये वन रिटर्न हो गया। द मोमेंट ये वन रिटर्न हुआ तो ध्यान से देखना क्या होता है, इस तरीके से, एंड यहाँ पे एक और लगेगा, है ना। तो इस तरीके से रिटर्न हुआ। तो अब फाइनली द मोमेंट वो बेस केस पे पहुंचता है ना, तब जाके एक्चुअल में हमारा जो आउटपुट है वो रिटर्न होने लगता है। तो सबसे पहले मुझे टू इंटू वन मिलेगा, that is your two. The moment मुझे टू आउटपुट आया, अब समझ रहे हो, तब वो हमने जब ये, अ, फैक्टोरियल ऑफ थ्री को जब कॉल किया था तब उसका अब हमें आउटपुट आएगा, तो बैकवर्ड आउटपुट आता है। तो थ्री टू जब यहाँ पे मैं चलता हूँ, इट्स सिक्स, ऑलराइट। अब मुझे फैक्टोरियल, अ, फैक्टोरियल ऑफ थ्री का भी आउटपुट आ गया, तो अब फैक्टोरियल ऑफ फोर का आउटपुट मुझे आएगा, तो इट्स अ फोर सिक्स twenty four. And then अब फाइनली इतना हो गया, तब जाके five into, uh, twenty four into कितना है ये five I guess it's one twenty. तो गाइस इस तरीके से आपका ये जो रिकर्सन है ये काम करता है, समझ रहे हो। एंड या दिस इज इट। तो इसको मैं कमेंट कर देता हूँ। तो रिकर्सन को समझना बहुत ही ज़्यादा जरूरी है, स्पेशली आपका ये बेस केस, क्योंकि द मोमेंट बेस केस आता है तब जाके आपका जो एक्चुअल वैल्यू रिटर्न होने लगता है। And one by one, one by one, one by one आपको पता चलता है अच्छा इसका आउटपुट ये है। वरना बहुतों को क्या लगा five into four into three, नहीं भाई, पहले सबसे लास्ट वाला का आउटपुट आता है, फिर वो इसको देता है, फिर वो उसको देता है, ऐसा चलता है ये। अब मैं ये करूंगा, so three two one and boom guys, see it's a one twenty. So yeah guys this is it. आज इस वीडियो के लिए इतना ही। होप आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। रिकर्सन बिलीव में बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो गाइस अब जो है गाइस फाइनली मेरा इंटीरियर का काम ऑलमोस्ट ओवर हो चुका है। तो मेरा ये जो भी कुछ रहेगा गाइस इसको मैं गिटहब में भी अब अपलोड करने वाला हूँ, एंड वहाँ पे भी आप लोग अपना लाइक इसको मैं पब्लिक रख दूंगा, तो वहाँ पे भी आप लोग guys, you know open contribution दे सकते हो। आप अपने भी चीज़ें जो इंटरव्यू क्वेश्चन है उसको भी आप वहाँ पे ऐड कर सकते हो। सो गाइस फिर से बता रहा हूँ, वर्ल्ड बेस्ट JavaScript कोर्स को अभी तक चेकआउट नहीं किया तो प्लीज़ कर लीजिएगा, आप लोगों को बहुत ही ज़्यादा मजा आने वाला है। एंड अभी तक मेरे ऑसम चैनल Thapa Technical को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर दीजिएगा। मिलता हूँ मैं अब आपको कल की वीडियो में। Till then guys, thank you so much, take care.